हेलो स्टूडेंट तो this is BSc best online class. तो आज हम पढ़ेंगे बीएससी फ़र्स्ट सेमेस्टर का लेक्चर नाइन्थ। तो लेक्चर एट तक आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं प्लेलिस्ट। इसमें पढ़ेंगे हम question based on hydrogen bond. तो हमने hydrogen bond के बारे में आपको पहले बताया हुआ है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाकर देख लेना, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। तो हाइड्रोजन बंध पर आधारित प्रश्न देख लेते हैं। तो इसमें हम कुल पाँच क्वेश्चन पढ़ेंगे जो आपके पेपर में आने के चांसेस हैं, तो इन्हें अच्छी तरह से आप समझ लीजिए ताकि पेपर में आपको कोई दिक्कत ना हो। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, एच टू ओ द्रव है लेकिन एच टू एस गैस है क्यों? तो हमने पढ़ा था hydrogen bond के बारे में कि क्या होता है hydrogen bond, तो उसके उसके ऊपर ही है ये क्वेश्चन। तो इसके बारे में हम पहले कुछ जान लेते हैं। जैसे इसमें पूछा है एच टू ओ द्रव है लेकिन एच टू एस गैस है क्यों? तो एच टू ओ क्या होता है? लिक्विड, और एच टू एस क्या होता है? गैस। तो ये क्यों है ऐसा? क्योंकि दोनों इसमें ऑक्सीजन है और इसमें सल्फर है, तो ये दोनों ही कौन से ग्रुप के हैं? सिक्सटीन ग्रुप के एलिमेंट हैं। तो ये दोनों अगर ये लिक्विड है तो ये भी लिक्विड होना चाहिए था, लेकिन ये क्या, ये, ये क्या है? गैस है। तो ये क्यों है लिक्विड और ये क्यों है गैस? तो इसमें देख लेते हैं जो एच टू है उसमें क्या होता है, इसकी संरचना कैसे होता है, एच एक इधर एक इधर ओ और नीचे एच। तो इसमें जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव किसका है? ओ का। तो हम देखते हैं जिसमें hydrogen bond जिस किसमें पाए जाते हैं, एफ ओ एन मतलब फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन में hydrogen bond पाए जाते हैं। तो इसमें क्या है? ओ है। तो इसमें ये जो हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन है, जो इसमें साझे के इलेक्ट्रॉन है, वे किसकी तरफ जाएँगे? ऑक्सीजन की तरफ। तो इस पर क्या आ जाएगा? एक आंशिक निगेटिव आ जाएगा और इस पर हाइड्रोजन पर आंशिक पॉजिटिव आ जाएगा। इस पर भी इसकी नेगेटिविटी सबसे ज़्यादा है तो एच के इलेक्ट्रॉन इस तरफ चले जाएँगे, तो इस पर आंशिक पॉजिटिव और इस पर आंशिक नेगेटिव, ऐसे ही तीनों में हो जाएगा, तीनों अणु में। और इनके बीच में क्या बनेगा? एक hydrogen bond बन जाएगा। तो यही hydrogen bond के कारण ये क्या है? लिक्विड है, क्योंकि इसके अणु पास पास आ जाते हैं तो वे क्या बन जाता है? लिक्विड फॉर्म बन जाती है। और एच टू एस है, इसमें ये गैस है क्योंकि इसमें एफ ओ एन में से कोई सा भी एलिमेंट नहीं नहीं है जो हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बना सके और क्या बन सके, लिक्विड बन सके। तो इसके अणु दूर दूर हो जाते हैं, इसलिए गैस है। ठीक है, तो एच टू द्रव है लेकिन एच टू एस गैस है क्यों, इसमें यही पूछा है। तो एच टू ओ में इंटरमोलिकुलर hydrogen bond होता है। तो हमने पिछली बार, पिछले वीडियो में क्या पढ़ाया था, जो hydrogen bond है इसके कितने टाइप थे? टू टाइप। तो एक था इंटरमोलिकुलर और दूसरा कितना? इंट्रामोलिकुलर। तो आप उस वीडियो को देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा। तो इंटरमोलिकुलर hydrogen bond पाए जाते हैं जिसके कारण एच टू ओ के सभी मॉलिक्यूल एक दूसरे से जुड़े रहते हैं तथा पास पास होते हैं। तो इस बॉन्ड के कारण इसके जो अणु हैं एच टू ओ के वो एक साथ आ जाते हैं और पास पास होते हैं। तो इसी कारण क्या होता है, वह लिक्विड फॉर्म होते हैं। पास पास होने के कारण ही एच टू लिक्विड स्टेट में होता है। ठीक है, जबकि एच टू एस में hydrogen bond नहीं पाया जाता है। मैंने अभी बताया कि एच टू एस में hydrogen bond नहीं पाया जाता क्योंकि किस किसमें पाया जाता है, एफ ओ एन में पाया जाता है hydrogen bond. तो इसमें एफ ओ एन में से कोई सा भी नहीं तो एस है, तो इसमें hydrogen bond नहीं पाया जाएगा, इसलिए एच टू एस के मॉलिक्यूल दूर दूर होने के कारण H two S gas state में ही रहता है। ठीक है, तो इसमें एच टू ओ के मॉलिक्यूल आपस में hydrogen bond द्वारा जुड़कर बड़ा संगुणित अणु बनाते हैं। मतलब जो H two O H two है, हमने देखा ये जो H two O H two है, ये एक साथ मिलकर क्या बनाते हैं? एक बड़ा अणु बनाते हैं, उसे क्या कहते हैं? संगुणित मॉलिक्यूल क्या बनाते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं इसमें। सैलिसिलिक एसिड व एमोनिया में कौन से hydrogen bond पाए जाते हैं? मतलब इंट्रा या इंटर कौन से मॉलिक्यूल hydrogen bond पाए जाते हैं? ठीक है, तो सैलिसिलिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है? ये होता है, एक बेंजीन होती है, उस पर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन मतलब ओ एच जुड़ा होता है और नीचे क्या जुड़ा होता है? सी डब्ल्यू एच। ठीक है, इनके बीच में क्या पाया जाएगा? Hydrogen bond पाया जाएगा, क्योंकि इसमें ऑक्सीजन है, एफ ओ एन में से ओ है। ठीक है, इसमें hydrogen bond पाया जाएगा, सैलिसिलिक एसिड है तो इसमें hydrogen bond within a molecule. तो हमने पीछे पढ़ाया था जो hydrogen bond होते हैं वो एक ही मॉलिक्यूल के अंदर होते हैं, मतलब विद इन, इसका हिंदी में क्या है? विद इन अ मॉलिक्यूल, मतलब एक मॉलिक्यूल के अंदर। तो ये पूरा एक मॉलिक्यूल है, तो इसके अंदर ही क्या है? Hydrogen bond है। तो इसमें कौन सा hydrogen bond पाया जाएगा? इसका टाइप क्या होगा? इंट्रा मॉलिक्यूलर hydrogen bond. तो हमने पिछली वीडियो में बताया था जो एक ही मॉलिक्यूल में hydrogen bond पाया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? इंट्रा मॉलिक्यूलर hydrogen bond. और एमोनिया जो है इसमें एन एच थ्री का इसका फॉर्मूला होता है, तो इसमें ऐसी संरचना बनेगी, एक हाइड्रोजन इधर जुड़ेगा नाइट्रोजन से, एक इधर एक इधर। ठीक है, तीन मॉलिक्यूल लेंगे जैसे, तो इसके बीच में क्या बनेगा? Hydrogen bond. तो ये जो है इसमें तो एक ही अणु में बन रहा है hydrogen bond, लेकिन इसमें बहुत सारे अणु हैं, इसमें दो के बीच में बन रहा है, तो ये क्या होगा? Hydrogen bond between molecule, मतलब मॉलिक्यूल अलग अलग मॉलिक्यूल के बीच में बन रहा है, तो ये क्या होगा? इंटर मॉलिक्यूल hydrogen bond पाया जाएगा इसमें। ठीक है, हमने ये इंटर और इंट्रा पिछली वीडियो में बताया हुआ है, आप पहले उसे देख ले जाके। तो क्वेश्चन थर्ड है आपका, सॉलिड आइस की डेंसिटी लिक्विड वाटर से कम क्यों है? तो इसमें पूछा है जो सॉलिड आइस है मतलब बर्फ़ जो होती है उसकी डेंसिटी लिक्विड से कम क्यों होती है? तो हम देख लेते हैं। जैसे हमने एक बर्तन लिया या फिर कोई जार लिया, उसमें हमने पानी भरा और उसमें आइस डाला, तो आइस क्या होता है? ऊपर तैरने लग जाता है। तो ये आइस है और ये वाटर है, तो ये ये सॉलिड है और लिक्विड। हमने देखा है कि जिसके अणु पास पास होंगे, यानी जो इसके अणु पास पास होंगे उसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। इस जो वाटर है, जो आइस है, उसके तो मॉलिक्यूल पास पास, लेकिन वाटर के इससे थोड़े दूर दूर हैं, तो फिर भी वाटर की डेंसिटी इससे आइस से ज़्यादा क्यों है? तो इसमें हम देखते हैं कि जो आइस का फॉर्मूला होता है वो ये होता है कि एच जो हो, जो ऑक्सीजन होता है वो टेट्रा हाइड्रेटेड होता है, मतलब इसमें हाइड्रोजन चार से जुड़ा होता है ये ऑक्सीजन, तो इसमें दो hydrogen bond और दो कोवलेंट बॉन्ड पाए जाते हैं, तो जिसके कारण ही इसमें एक कोश बन जाते हैं, मतलब बीच बीच में एक रिक्त स्थान बन जाते हैं जिसमें हवा भर जाती है, तो उस हवा के कारण ही इसकी डेंसिटी क्या हो जाती है? कम हो जाती है। तो इसमें ये कहा है जो आइस होती है उसकी डेंसिटी लिक्विड से कम क्यों होती है? तो इसमें जो वायु भर जाती है बीच बीच में, उससे उसकी उसी कारण वो पानी में तैर जाता है और उसकी डेंसिटी कम हो जाती है। ठीक है, तो इसमें इसलिए ये आइस ऊपर तैर जाता है क्योंकि इसमें वायु कोश बन जाते हैं। तो आप देखेंगे अगर आप फ्रिज में पानी धरें, रख लें उसे जमने के लिए तो उसमें आइस बनने के बाद उसका क्या होता है, वो थोड़ा सा बढ़ जाता है मतलब फैल जाता है। तो उस फैलने के कारण ही उस फैल, जो फैलता है वो क्यों फैलता है? क्योंकि उसमें वायु कोश बन जाते हैं मतलब एयर एयर का गैप बन जाता है उसमें, जिसमें हवा भर जाती है तो वो थोड़ा बड़ा हो जाता है। तो इसलिए ही ये इसकी डेंसिटी कम हो जाती है किससे? वाटर से। तो ये आइस की डेंसिटी कम होती है किससे? वाटर से। ठीक है? तो इसमें यही कहा गया है जो आइस में बने hydrogen bond वाटर में बने hydrogen bond से अधिक विस्तृत होते हैं। आइस में एक ऑक्सीजन एटम चार हाइड्रोजन एटम के साथ चतुष्फलकीय यानी टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट में होता है। तो इसमें क्या है, जो आइस होता है वो hydrogen bond जो होते हैं उसमें वाटर से बने hydrogen bond की अपेक्षा अधिक विस्तृत होते हैं। मतलब उसमें जो hydrogen bond होते हैं वो लंबे लंबे हो जाते हैं, जिसके कारण उसके बीच में गैप हो जाता है। तो आइस में एक ऑक्सीजन एटम जो होता है वो चार हाइड्रोजन एटम्स के साथ चतुष्फलकीय यानी चार हाइड्रोजन एटम के साथ जुड़ जाता है, ठीक है। सेकेंड है इसमें मतलब इसका एक पॉइंट है, ऑक्सीजन एटम जो होता है दो हाइड्रोजन के साथ कोवलेंट, मतलब जो ऑक्सीजन होता है दो हाइड्रोजन के साथ तो कोवलेंट, और जो दो हाइड्रोजन होते हैं उसके साथ hydrogen bond बनाता है। तो हमने पीछे बताया था अभी, जो ऑक्सीजन होता है वो दो के साथ तो hydrogen bond और दो के साथ क्या बनाता है, कोवलेंट बॉन्ड बनाता है, ठीक है। तो ऑक्सीजन जो एटम होता है दो हाइड्रोजन के साथ कोवलेंट और दो हाइड्रोजन के साथ hydrogen bond बनाता है, जिसके कारण एक खुली थ्री डी स्ट्रक्चर प्राप्त होती है, जिसमें बड़े बड़े वायु कोश बन जाते हैं, आइस की डेंसिटी घट जाती है। तो हमने यही बताया कि उसमें वायु कोश बन जाते हैं और उसी कारण उसकी आइस की जो डेंसिटी होती है वो कम हो जाती है। तो आइस के पिघलने पर बड़ी संख्या में hydrogen bond टूटते हैं तथा H two molecule air chamber के अंदर भी प्रवेश कर जाते हैं, अतः वाटर की डेंसिटी बढ़ जाती है। तो जब आइस पिघलता है तो उसकी जो बड़ी संख्या में जो hydrogen bond होते हैं वो टूट जाते हैं और उसमें जो वायु कोश हैं वो मतलब ख़त्म हो जाते हैं और वे अणु पास पास आ जाते हैं और तो उसकी डेंसिटी बढ़ जाती है। क्वेश्चन फोर्थ है इसमें N S three H two O व एच एफ के बॉइलिंग पॉइंट एबनॉर्मली हाई होते हैं, मतलब क्यों? तो इसमें क्या है, जो N S three H two और एच एफ हैं उसके बॉइलिंग पॉइंट जो अदर एलिमेंट्स हैं उनकी अपेक्षा ज़्यादा होते हैं, क्यों होते हैं? तो N S three H two और एच एफ में क्या है, एफ ओ एन। तो एफ ओ एन जिसमें पाया जाएगा उसमें क्या पाया जाएगा, hydrogen bond पाया जाएगा। तो इसमें hydrogen bond पाया जाएगा, तो इसी कारण इसमें क्या कौन से hydrogen bond पाया जाएगा, inter intermolecule hydrogen bond, ठीक है। तो N S three H two O और एच एफ में हाइड्रोजन के साथ मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट कौन से होते हैं, एफ ओ एन। तो इसमें एफ ओ एन है तीनों में, अर्थात एफ ओ एन आता है इन तीनों मॉलिक्यूल में इंटर मॉलिक्यूल hydrogen bond पाए जाएँगे, ठीक है।
जो इनके अणुओं को आपस में बांधे रखते हैं। इन hydrogen bond को तोड़ने के लिए एक्स्ट्रा एनर्जी की आवश्यकता होती है, अतः इनके बॉइलिंग पॉइंट एबनॉर्मली हाई होते हैं। तो जिसमें hydrogen bond पाए जाएँगे उसमें उसे तोड़, उनके मॉलिक्यूल को तोड़ने के लिए ज़्यादा एनर्जी की आवश्यकता होगी, तो इसलिए इनके बॉइलिंग पॉइंट क्या होते हैं, अधिक होते हैं। जो उसका क्वथनांक होता है वो अधिक होता है। जब उसको तोड़ने के लिए अधिक एनर्जी लगाएँगे तो उसका बॉइलिंग पॉइंट भी अधिक हो जाएगा। तो क्वेश्चन फिफ्थ है आपका, एच एफ लिक्विड है जबकि S C L H B R H I gas है, क्यों? तो हमने अभी बताया जो जिसमें hydrogen bond पाया जाता है उसके अणु पास पास होते हैं तो, तो वो लिक्विड हो जाता है, और इसमें ये hydrogen bond नहीं पाया जाता। किस किसमें पाया जाता है, एफ ओ एन में, और इसमें एफ ओ एन में से कोई सा भी नहीं है, इनमें से तीनों में से, तो ये क्या होंगे, गैस होंगे। तो उपरोक्त सभी मॉलिक्यूल्स में से केवल एच एफ में ही hydrogen bond पाए जाते हैं। तो हमने क्या बताया, इसमें ही hydrogen bond पाए जाएँगे क्योंकि इसमें क्या है, एफ है, एफ ओ एन, इसे याद रखना है आपको, इसी, इसी पे आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएँगे। ठीक है, उपरोक्त सभी मॉलिक्यूल में केवल एच एफ में ही hydrogen bond पाए जाएँगे, आता है केवल एच एफ के मॉलिक्यूल एक दूसरे के पास पास होने के कारण लिक्विड स्टेट में पाए जाते हैं। ठीक है, समझ में आ गया, क्योंकि इसमें hydrogen bond पाया जाएगा इसलिए का, इसी कारण इसके क्या होता है, मॉलिक्यूल में लिक्विड स्टेट पाया जाता है एच एफ में, और ये S C L H B R H I में hydrogen bond नहीं पाया जाता, इसलिए ये क्या होंगे, गैस होंगे। ठीक है, आज की वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम आपको। तो अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाउनलोड कर लें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you so much.